नमस्कार दोस्तो आई पिल के पिटारे से हम एक और सांस रोग देने वाला रोमान चक मुकाबला लेके आपके सामने हाजिर हैं जो आई पिल 2015 में किंग इलेंस पंजाब और राजस्थान रोल्स के बीच खेला गया था पंजाब को लास्ट ओवर में जीत के लिए जरोत होती है 13 रन की और यकीन मानिये दोस्तो लास्ट में कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर क्रिकेट प्रसंसक कुछी से जूम उड़ते हैं इससे पहले आपको बता दो दोस्तों कि राजस्थान रोईस पहले बल्लेबाजी करते हुए अंजी के रहाने के 74 रन, सिन वाट्सन के 45 और अंत में करून नायर के धुवाधार बल्लेबाजी की बदौलत अपने निर्धारित 20 ओभर में 191 रन बनाती है और पंजाब के साम ने 192 रन का बहुत बड़ा लक्ष रख देती है लक्ष का पिछाकर ने उत्री पंजाब की टीम लगातार अंतराल के बाद अपने बिकेट गवाती रहती है लेकिन सौन मार्स और डैविड मिलर दोनों अर्ज सतक लगाते हैं और मुकावले में पंजाब को बनाए रखते ह सौन मार्स आउट होने से पहले 65 रन वही डैविड मिलर 24 रन की पारी खिलते हैं इन्ही दोनों के बलेबाजी का नतीजा रहता है कि मुकावला चले जाता है लास्ट ओवर में जहां पंजाब को जीत के लिए जरूत होती है 13 रन की पंजाब के तरब से मैदान पे और अक्सर पटेल वही राजसान के तरब से लास्ट ओवर लेके आते हैं अस्टेलियाई और राउंडर जेम्स फॉकनर ओवर की पहली ही गेंद पर मिचल जाउंसन सौट लगाते हैं और वो दो रन भाग लेते हैं और यही कारनामा वो अगली गेंद पर भी करते हैं सौट लगा के दो रन कम्पलीट कर लेते हैं अब पंजाब को चार बॉल में नौ रन की जरूत होती हैं ओवर की तीसरी गेंद पर मिचल जाउंसन सौट लगा के एक रन लेके अक्सर पटेल को स्ट्राइक पिलाते हैं यहां से अब तीन बॉल में आठ रन की जरूत होती हैं अक् पर अक्सर पटे सोट लगाते हैं लेकिन वो चौके के लिए चले जाता है और मुकावला हो जाता है टाई और चला जाता है सूपर ओवर में सूपर ओवर में पंजाब पहले बैटिंग करते हुए 15 रन बनाती है और राजस्थान के सामने 16 रन की चुनोती रख देता है लेकिन राजस्थान रोई सूपर ओवर में केवल 6 रन ही बना पाती है और सूपर ओवर के जरिये राजस्थान यह मुकावला 10 रन से गवा देती है सौन मार्श को उनकी सांदार बल्लेवाजी के लिए मैन अब दम मैच चुना जाता है